हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू बाई चैनल आप सब कैसे हो भगवान की दिया से बहुत अच्छी होंगे मैं बहुत अच्छी हूं फ्रेंड्स आज हम जा रहे हैं चान्नी चौंग बिल्कु छोटा सा टूर लेके आई हूं आप सब के लिए दिन और रात का दिन में कैसा लगता है चान्नी चौंग रात में कैसा लगता है तो फ्रेंड्स मैंने पूरी कोशिश किया थोड़ा दिखाने की तो आप इंजवाई कीजिए अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक शेयर कमेंट जूर कीजिए जिन्हों सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज वह सब्सक्रा किनारी बजार पर थोड़ा से मुझ को शॉपिंग करनी थी किनारी बजार से तो थोड़ा बहुत में यह बीट स्वेर लिए तो इसे डियाएवे बनाएंगे आगे तो फिर आगे कि तरह हम चलते हैं यह फैंस वहां पर नेक्स बेरा मिले थे गले पर लगाने के लिए काफी अच्छा नया समान आया है हल्दी मैंने सब पुराने ही यह तो शुरू से चलते आ रहे हैं वहां पर एक रादा क्रिशन जी देखिए कितने खूबसत लग रहे हैं उन्होंने कप्ड़े पहना के बहुत अच्छी से जाके लग सेल के लिए लगा रखा था तो बहुत प्यार लग रहे हैं यह लटकन थी लेसिस थी तो आगे यह आगे आगे हम नहीं सड़क वह दर जोंसा लाल की लेवली रोव है सारी की सारी वहां पर आगे हैं यह देखिए लेंगा वरा था एक दो ड्रेसिस मैंने शॉप्स देखिए वहां पर और यह बच्चों के जोंसे शेरवानी पैंट कोट सब मिल रहा था यह रेखिए पुरे रेडी करके दुले त्यार बैठे थे यह रेखिए बिल्कु रेडी हैं जुत्ती भी साथ में मिल रही थी ड्रेसिस के साथ और यह फैंस रात का पूरा वहां पर लाइटिंग वेरा हो रही है देखिए कि अंदर एंट्री करते हैं गुर्द्वारा सापका अगाए पर लाइटिंग बहुत ही सुन्दर लग रही थी क्यों यह सामने जहां पर पहले शीहीद हुए थे साब जादे यह यहां पर उन्होंने चेंज करके ऐसे बना दिया है देकिए बहुत प्यारा लाइटिंग थी य यह सामने आगे चलते हुए हम सामने लाल कील है और यह गोरी शंकरजी का मंदीर है भगवान गोरी शंकरजी का इनकी लाइटिंग बहुत ही सुन्दर लग रही थी रात में तो चाने जोंग बहुत ही सुन्दर लगता है लाइटिंग बहुत अच्छे लग रही है वह लाल मंदीर है उपर से, वो सामने रेड़ फोर्ट, उसकी वी लाइटिंग बहुत अच्छ हो रही है, हमारे मैट्टिल सेशन के बार छोटा सा मंदीर है, उनके मातरानी के दर्शन के लिए, अब यहीं तक था, छोटा सा ब्लोग अच्छा लगा तो प्लीज लाइक, शेयर, झ Swiss वी अईब कर रां भारा है, हमाउ शेहिव लाइड हो बहारा है, हमारे मेंदीर उनके अछ्मिया स क्षाओऑ़ ऱ।